सरकार रही है तो लग कोरोना रही और अब दूसरा सरकार आ जाई कोरोना अपने भाग जाई।
वाला इस बार?
योगी जी यह करते हैं कि साँड़ भैंसा छोड़े हैं जो बोझ जोत जात बा ये खाद चरत हैं और जब घर में नहीं रही तब उनके दो किलो दिए थोड़ो हो जाई।
कौन काम किए हमरे लोग के दिए सबसे ज़्यादा जानवर तो तंगी बाटे। बेईमानी कराए के चाहे जौन बा जीत ले नहीं तो जीते तो हमरे यहाँ तो जौन बा सौ परसेंट वोट साइकिल में परी सब।
जानवर वानवर का भाई मुद्दा नहीं है।
अरे भैया जानवर तो खा डारत है कुल खेत बारी है जानवर से कौन बात हुआ। हाँ तमाम परेशानी भव बाजू के बैठा रही वह रखावे खातिर।
रैली वैली सब बंद हो गई है, तो क्या लगता है कुछ घाटा होने वाला है कुछ पार्टी का, akhilesh yadav का या किसी चीज़ का?
अब यह घाटा होए वाला बा कि उनके अखिलेश के प्रचार प्रसार नहीं हो पावत बा। वो आवत हिन तहाँ हुइया उठत हिन और वह वहीन पावत हिन। ई कौन काम है जैसे तू प्रचार करावत वैसे उन्हों छूट दे उन्हों प्रचार करें। दो दो बार अखिलेश का वाइफ है, दो दो बार इनके कोरोना चालू हो गया घर एक बार।
अब वैसे हो जाई चुनाव गड़बड़ाई जाई उनके हो जाई फिर। और अब की भाई गए तो, तो वैसे किसाने के चूस ले हैं।
के मरवाए रहा, के गड़िया चलवाए रहा, वही खातिर फिर आवा आवत है।
साढ़
एक दाना गन्ना नहीं हो तो माझा में सब नष्ट हो जाता फसल।
तो साढ़ क्या वोट भी चरेंगे इस बार?
साढ़े तो वोट लई जात हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं FORUM4 और उत्तर प्रदेश का चुनाव, जैसा कि अब चुनाव की तारीखों का घोषणा हो गई, तारीखों की घोषणा हो चुकी है और पश्चिम के क्षेत्रों के बाद पूर्व में, पूर्वांचल में चुनाव होना है, यानी कि चौथे पांचवें चरण में चुनाव यहाँ पर होगा जहाँ पर हम आए हुए हैं। और ये जगह है बस्ती जनपद के महादेवा विधानसभा क्षेत्र में आता है, धोबहट गांव है, यादव बहुल इलाका है। और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं जो भी यहाँ पर लोग हैं वो उनसे कि क्या यहाँ के मुद्दे हैं चुनाव को लेकर के और आखिर वो किसे सपोर्ट करते हैं और क्यों सपोर्ट करते हैं और इस बार का पूरा पूरा माहौल क्या होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि, अ, जो जहाँ पर आए वहाँ पर ये प्रधान का घर है और यहीं पर सारे लोग इकट्ठा हुए हैं और यहाँ पर हम इनसे जानते हैं कि क्या कुछ माहौल यहाँ पे इस गांव में चल रहा है या पूरा उत्तर प्रदेश में क्या कुछ माहौल है। सबसे पहले आपसे ही पूछते हैं क्योंकि आप समाजवादी पार्टी का पूरा ग-, गमछा वमछा लपेटे हुए हैं, क्या मतलब समाजवादी पार्टी कार्यकर्ता हैं क्या है?
नहीं, हम लोग वैसे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
हम्म, कार्यकर्ता हैं आप, तो क्या कहेंगे, मतलब कि आपका क्या लगता है कि इस बार क्या आपकी पार्टी क्या कुछ करने वाली है,
हाँ, हमारी पार्टी अब की जीतने वाली है।
कैसे जीतेगी, कैसे?
अब जनता वोट देंगे तो जीतेगी।
हम्म, चलिए और लोगों से बात करते हैं जो कार्यकर्ता नहीं, आप तो कार्यकर्ता ठहरे, और आप, आप क्या कहेंगे, आप इस गांव के आम आदमी हैं।
भैया हम साइकिल पर समर्थन है akhilesh yadav.
हम्म, नहीं, क्या मुद्दे हैं यहाँ पे, क्या माहौल है?
मुद्दे हैं ये विकास ज़्यादा करते हैं और बच्चन पे पढ़ाई पे ध्यान देते हैं।
हम्म, हम्म,
और योगी सरकार में बच्चन के बिल्कुल ध्यान नहीं है, पढ़ाई के लिए बिल्कुल ध्यान नहीं है।
हम्म। अच्छा, यादव बहुल इलाका है तो यादव जी के को ही वोट करेंगे, ऐसा क्यों होता है आप लोगों के साथ? मतलब क्या कारण होता है कि आप लोग यादव जी को ही समर्थन करते हैं?
अब यादव जी हैं, यादव जी के साथ रहेंगे।
हम्म।
हाँ, विकास करते हैं, उनका साथ देंगे।
हम्म।
हम्म।
क्या आप लोग क्या कहेंगे, क्या यहाँ के लिए मुद्दे हैं और क्या योगी जी का कार्यकाल कैसा रहा पाँच साल का पिछले?
अरे भैया जौन सबका परेशानी वो है हमहू तो परेशानियाँ है हैं।
कौन कौन समस्या है आपका?
कौन समस्या है बताओ समस्या।
तो समस्या क्या है तेल के महँगाई है लड़कन के पढ़ाई होए नहीं पावत बा हैं।
हम्म।
हर हर एक चीज़ के परेशानी बढ़ रहा तेल बिजली ई कुल के समस्या तमाम आवा जावा करत बा का किन जाए।
हम्म। आप क्या कहेंगे, क्या यहाँ के लिए मुद्दे हैं?
हाँ भैया वह बतिया हमहू कहा वही हमहू राजी है।
अरे वह बतिया नहीं बतावा अपना तुम्हें टाइम है।
हम्म।
हाँ कि हर एक चीज़ की व्यवस्था होए के चाही तेल पानी सस्ता होए के चाही।
हम्म।
हाँ ये कुल तमाम।
तो पिछले पाँच साल में कुछ नहीं हुआ? अभी तो तेल पानी सस्ता ही कर दिए योगी जी।
कितना सस्ता कर दिया अब तो और बढ़ गया।
हाँ।
हाँ सस्ता कहाँ हो गया?
कहीं पेट्रोल डीजल कुछ सस्ता नहीं हुआ?
ना हम तो नहीं जानते ही भैया।
हम्म।
हाँ महंगे होई के बा।
अच्छा, राशन वासन जो दे दे रहे हैं।
अरे कौनो फर्क नहीं भैया।
भुलवावा।
हाँ वो सब भुलवावा बात।
हम्म। क्या कह रहे हैं आप, क्या कह रहे हैं, क्या मतलब राशन वासन जो मिल रहा है उससे कुछ योगी जी का क्या रहने वाला है इस बार?
योगी जी यह करते हैं कि साँड़ भैंसा छोड़े हैं जौन बोझ जोतियात बा ये खाद चरत हैं और जब घर में नहीं रही तब उनके दो किलो दिए थोड़ो हो जाई।
हम्म। अच्छा, तो जैसे जानवर के लिए तो बहुत सारा चीज गौशाला वौशाला बनाए थे, कहाँ?
हाँ। हाँ तमाम गौशाला में है गोरू हैं।
हाँ।
हाँ दिन के ले जा के आओ रात के छोड़ देती।
हाँ।
हाँ।
रात को छोड़ देते हैं हम।
हाँ अब भाई अब उन्हें चारा खाया नहीं पई है तो का करी हैं?
हम्म।
उन्हें कसाई थोड़ो हुए जे का
तो आप लोग शिकायत उकायत नहीं करते हैं ये गाय वगैरह जो चरते हैं?
के कहते हैं? कैसे शिकायत करे?
हाँ।
हाँ और योगी महाराज आवे तब तो कही जाए।
हाँ।
और जब योगी महाराज के देखी ना हमरे लोग पाए तो कैसे करी?
हम्म। अच्छा, बा, बाबा जी ने लेकिन बहुत सारा काम भी किया है, गिनाते हैं बहुत सारा कि सड़क वड़क बनवा दिए हैं।
ये हाँ बाबा जी ने बहुत बाबा जी तो इतना काम कर दिए हैं कि घर में केहू कमात नहीं बा।
हम्म।
जौन बाहरे बोआ जोता बा तौन घर ही बाहर में रह जात बा।
हम्म।
हाँ ये बाबा जी किए हैं।
राशन पानी नहीं मिल रहा?
राशन पानी देते हैं दो किलो।
हम्म।
राशन हाँ राशन देते हैं।
दुई किलो नहीं दुई किलो नहीं पूरा राशन पाओ थे।
अरे पूरा राशन पावत है पूरा।
मतलब उनके लिए दुई किलो के बराबर बा।
अच्छा, आपके लिए दो किलो के लिए बर, दो किलो बराबर है।
हाँ हाँ।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि योगी जी जैसे दिवाली वाली बहुत बढ़िया मनाते हैं अयोध्या में और बहुत सारा काम करते हैं, मंदिर वंदिर बनवा दिए, तो कुछ फर्क पड़ेगा चुनाव में इस बार?
अब वो तो हाँ।
मंदिर का मंदिर।
नहीं हमरे लोग के लिए नहीं फ़र्क पड़ी।
हाँ। आप लोग किसान हैं, अच्छा, तो आप क्या कहेंगे?
हाँ।
डीजल सबसे महंग बा है योगी सरकार में, मोदी सरकार में सबसे ज़्यादा दिक्कत तो डीजल से बा और वहू से ज़्यादा दिक्कत जौन बा जानवर कर सरसों का तेल ये कुल सस्ते कई दिए हैं एकदम।
हम्म। हम्म।
और नौकरी तो लड़कियन का पढ़ाई लिखाई चाहे जितना मेहनत कराओ ओकरे बाद ओकरे लिए कोनो नौकरिए नहीं उनके लिए। चुनाव हो जाए योगी सब सब जौन बा संत होई गए जो बैठे जौन बा नौकरी वोकरी से कोनो मतलब नहीं बा।
नहीं, जैसे पाँच साल में कुछ काम भी तो किए हैं, अच्छा कुछ काम किए होंगे।
कौन काम किए हमरे लोग के दिए सबसे ज़्यादा जानवर तो तंगी बाटे। और डीजल इतना महंग बा धान कूटी तो जौन बा वो धानों की कुटाई नहीं हो पाओ डीजलवे न भर पाई तो हमें।
तो कोई अखिले कोई एक अच्छाई भी होगी योगी जी का, वो कुछ लगता है अच्छाई भी है?
यो, योगी का अच्छाई जौन बा ये मंदिर बनाए थोड़ो पेट भरी हमरे लोग के।
हम्म। तो अखि-, akhilesh yadav में क्या अच्छाई है
और akhilesh yadav में बहुत अच्छा ही बा।
बताइए, दो चार गिनाइए अच्छाई क्या है।
सौ नंबर एक सौ आठ नंबर
हम्म।
पेंशन भत्ता ये सब akhilesh yadav देते हैं जौन बा।
अच्छा,
और ये बंद कर देते हैं जौन बा इनके इनके सरकार बने पे।
लेकिन akhilesh yadav के ऊपर आरोप लगता है कि ये मुसलमानों की पार्टी है, ऐसा वैसा।
ना ऐसा ऐसा कोनो बात नहीं हमरे यहाँ, ये सब गलत बात है।
हम्म।
हाँ
अच्छा, ये बताइए कि इस बार क्या रहने वाला है, फिर आंकड़ा कैसे, इस बार जैसे दावा हो रहा भाजपा 300 प्लस सीटें आएगी,
आंकड़ा अब बेईमानी कराए के चाहे जौन बा जीत ले नहीं तो जीते तो हमरे यहाँ तो जौन बा सौ परसेंट वोट साइकिल में परी सब।
100% वोट आपका यहाँ पड़ेगा।
हाँ सौ सौ हाँ सौ परसेंट का मतलब साइकिलिए में ई नहीं बा सौ परसेंट वोट पर थोड़ पाई।
अच्छा, तो इधर कुछ दलित लोग भी हैं, वो उनका वोट मायावती को जाएगा या किधर जाएगा?
हाँ दल दलितों जो हाँ माया नहीं बस बसपा में नहीं जाई साइकिले में जाई,
हाँ।
साइकिले में परी उन्हों कोट।
अच्छा, अच्छा, हाँ, आप क्या बोल रहे हैं?
जी जी कह रहे हैं जो साइकिल पे वोट पड़ रहा है जैसे हरिजन बस्ती है वहाँ पे जैसे जो हैं जितने लोग वहाँ पे सब मतलब सपा को सप, सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ।
ये आप कैसे कह सकते हैं सपा सपोर्ट कर रहे हैं?
अरे भाई साथ लड़ ही रही हैं लेकिन बहुत कम ही लोग कर रहे हैं।
मायावती जी भी तो लड़ ही रही हैं। हम्म।
हाँ। सपा में सब लोग जाने प्रचार कर रहे हैं।
क्या, क्या मुद्दे हैं? जानवर वानवर का भाई मुद्दा नहीं है।
अरे भैया जानवर तो खा डारत है कुल खेत बारी है जानवर से कौन बात हुआ।
हम्म।
हाँ तमाम परेशानी भा बा के बैठा रही वहाँ रखावे खातिर।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, तो ये आपके गांव में जैसे सब लोग बता रहे हैं साइकिल को वोट जाएगा, क्यों? ब-, और बाकी पार्टियां भी तो है, कांग्रेस है, बसपा है और तमाम पार्टी है।
हाँ तो यहाँ साहब जैसे साइकिल या कुछ काम कई के गए बा, ये जितना
हम्म।
जौन कहा थी तो करत थी
गरीब हाँ जोन कहा थीन तो उन कितना छूट दीन, जे सरकार जितना कर्जा उर्जा जेकर रहा माफ़ किए रहीन।
अफवाह नहीं उड़ौती।
ओकरे बाद सड़क उड़क जितना टूटी फूटी रही सब बनवाइन, जोन वो बनवाए गइन वह बनल।
हम्म।
आज ले कितना जोगी साहब बनवाए दीन।
नहीं, बहुत सारा एक्सप्रेसवे हाईवे भी बना है उत्तर प्रदेश में।
तो केकर किहल हो, अखिलेश के पास किहल हो।
हम्म।
आज वह जोन वह किहे वह नकल उनके पूर करत हैं।
ए अपुआ का कौन सर्विस दीन बच्चन के? और जो लड़के आज पेपर देत हैं घर बैठे उन्हें कौन सर्विस मिली? हैं? घर बैठे पास हो जाते हैं फर्स्ट नंबर आवत हैं उनके कहूँ सुनवाई हुई? हाँ?
आप भी आ जाइए फिर इधर। हाँ।
तो यह कुल परेशानी बा। अब सौ रुपया कहियो डीजल भय रहा पेट्रोल कहियो भय रहा। आज बहन आज वोट आए के बाद तो आज दस बारह रुपया घटाई दी बस जहाँ ये इलेक्शन पूर्व है तहाँ फिर।
गैस सिलेंडर के तो बतियन की गैस सिलेंडर कितना महंगा
अच्छा मोदी जी लेकिन अभी जितनी रैली किए हैं बहुत ज़्यादा बता रहे हैं कि बहुत ज़्यादा भीड़ आई है उनके बहुत समर्थन मिल रहा है।
अब भाई जहाँ भीड़ आए हुई तहाँ आए हुई हमारे के यहाँ नहीं कोनो भीड़ उनके जहाँ सुने के गई न हुई।
हम्म।
हाँ? हमारे यहाँ कोनो भीड़ भाव उनका नहीं बा। हमरे लोग के गरीबी में साथ दीन तो अखिलेश दीन।
यहाँ पे जैसे अब चुनाव हो रहा है तक रैली वैली सब बंद हो गई है।
हाँ।
तो क्या लगता है कुछ घाटा होने वाला है कुछ पार्टी का akhilesh yadav का या किसी चीज़ का?
अब यह घाटा होए वाला बा कि उनके अखिलेश के प्रचार प्रसार नहीं हो पावत बा। वो आवत हिन तहाँ हुइयाए उठत हिन और वह वहीन पावत हन। ई कौन काम है जैसे तू प्रचार करावत वैसे उन्हों छूट दे उन्हों प्रचार करें। जेका नसीब हुई ते पाई।
नहीं सबको सबके लिए रैली बंद हो गई है वो तो।
हाँ तो काहे बंद हो गयो सरकार काहे बंद गिन कहियो नहीं बंद होत रहा।
आठ से आठ से अखिलेश के आओ रहा बस्ती में परमिशन
नहीं
हैं?
नहीं पाई।
कोरोना बता रहे हैं कोरोना की वजह से।
दो दो बार अखिलेश का वाई है दो दो बार इनके कोरोना चालू हो गया हर एक बार।
हम्म।
जौलक ले मोदी सरकार रही है तौलक कोरोना रही और अब दूसरा सरकार आ जाई कोरोना अपने भाग जाई।
अच्छा ये ऐसा क्यों कह रहे हैं? मतलब क्योंकि और भी सरकार है जैसे दिल्ली में सरकार है तब भी कोरोना है ही। कांग्रेस की सरकार राजस्थान में तब भी कोरोना है ही।
नहीं हम तो कहियो नहीं सुने रहन लेकिन नहीं राज में सुनत है कि कोरोना आए बा। हाँ।
अच्छा मोदी जी ले आए हैं कोरोना।
अब और के लाई?
हाँ।
हाँ। आवत जात हैं मोदी जी तो लाई।
तो क्यों ले आए हैं कोरोना से क्या फ़ायदा उनका?
अब यह फ़ायदा बा कि सबका डरवावत हैं कि, कि केहू हिले डोले ना कहूँ आवे जाए ना हैं?
हाँ। हम्म।
अपने मर्जी अपन चले।
हम्म।
हाँ।
तो उसे का हो जाई?
अब वैसे हो जाई चुनाव गड़बड़ाई जाई उनके हो जाई फिर।
हम्म।
और अब की भई गए तो, तो वैसे किसाने के चूस ले हैं। अब की होए के बाद।
मतलब किसाने का भी नुकसान ज़्यादा होगी बा?
अब किसान तो परेशान है बा।
हम्म।
हाँ। किसान अब चौवा बछरू से परेशान बा।
कैसे परेशान बा?
हाँ। और तेल और डीजल तेल कुल महंगाई तो बा।
खाद उद मिल जात बा?
खादियो वदियो जौन दो सौ के मिलते रही तो दिन घड़ी तीन सौ साठ रुपया के मिलती बा। हाँ।
अच्छा।
कौन चीज़ उनके में सस्त बा?
बिजली उजली?
बिजली उजली के कुल के उ बा।
नहीं ये कह रहे हैं बिजली कनेक्शन जहाँ नहीं था वहाँ लगवा दिए हैं।
अरे लगवाए दिए हैं लेकिन बिजली लागी बा।
और में चार्जवा लेत हैं।
क्या कह रहे हैं?
इतना टाइट कहूँ कहियो रहा इतना जितना बिजली का आवत बा बिल।
बिल ज़्यादा आ रहा है?
मने किसान ही कटवाई दो परी परेशान एक तो हमारे ही चलत बा हिम्मत नहीं है चलाओ चक्की।
कितना आ जाता है बिल आपका?
हमार कम से कम आ जाता है हम जानते हैं दस हज़ार के नीचे नहीं आवत।
दस हज़ार रुपया आपका बिल? एक महीना का?
हम्म।
एक महीना का?
हाँ हाँ एक महीना।
सही बोल रहे हैं ऐसे?
चक्कियों चलता हाँ।
चक्की चलता है इसलिए। अच्छा दस हज़ार रुपया आपका आता है। वैसे आप लोगों का बिल कितना आता है?
अब वो तो हम जानते अपने मन के
पाँच सौ छः सौ ऐसे आता महीना।
हाँ।
छः वह सौ रुपया आ जाता है। तो पहले कम आता था क्या?
हाँ पहले दो ढाई सौ रहा है।
अच्छा ये कह रहे हैं लेकिन जो महंगाई बढ़ रही है जो चीज़ है वो तो सुविधा भी मिल रही है उस हिसाब से। ऐसा आपको लगता है?
ना ही सुविधा तो ना हमरे हिसाब से लागत बा। हाँ।
समाजवादी akhilesh yadav.
क्या मुद्दा क्या क्या है?
मुद्दा तो बहुत बा। साँड़ चरी डारिन पूरा किसानी सत्यानाश हो गए। और बेरोजगार आदमी बैठा है कोनो कमाई धमाई नहीं बा।
अरे पानी भरी गया सब खाई
और पूरा एकदम पानी भरी गए नहर नहीं बनाइन नाला नहीं बनवाइन।
सब धान
सब धान नष्ट हो गए फसल नष्ट हो गए।
अच्छा ये कह रहे हैं अपराध बहुत मुक्ति हो गया अपराध मुक्त हो गया उत्तर प्रदेश।
अपराध बढ़ गया है मुक्त नहीं हुआ अपराध बढ़ा है यहाँ। अपराध मुक्त नहीं हुआ है। अखिलेश आएंगे उसके बाद अपराध अपराध सब खत्म हो जाएगा सरकार बढ़िया अखिलेश की है।
लेकिन ये कहते हैं ना अखिलेश जब आते हैं तो गुंडागर्दी बढ़ जाती है ये भाजपा वाले
खाली कहने में रहता है अखिलेश जैसा कोई मुख्यमंत्री आज तक आया ही नहीं। हाँ अखिलेश जैसा मुख्यमंत्री कोई आया नहीं।
सात सात सौ कितना पंडित लोग के के मरवाए ढारी से के के गाड़ी चलवा के दबवाई दी से?
कहाँ पे?
किसाने तो रहीन जोन बैठा रहीन यूनियन पर। के मरवाए रहा के गड़िया चलवाए रहा वही खातिर फिर आवा आवत है।
सात सौ नहीं सर, जो उसमें तो जो लखीमपुर वाला हुआ था।
हाँ।
अच्छा अच्छा। वो गृह राज्य मंत्री जो थे।
हाँ कम आदमी मारे हवन अखन किसान बैठा रहा अपने मांग खातिर तो उनका जनवे ले ली। हाँ।
चलिए तो ठीक है।
सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा साँड़ यहाँ किसान के साँड़ एकदम नाश कर दी जब से योगी सरकार बनी है। हाँ एक दाना गन्ना नहीं हो तो माझा में सब नष्ट हो जाता फसल।
तो साढ़ क्या वोट भी चरेंगे इस बार?
साढ़े तो वोट लई जात हैं। हाँ साढ़ वोट लई गई। हाँ बस्ती में पांचों की पांच सीट समाजवादी पा रही है। हाँ।
तो ये आप सुन रहे हैं यहाँ पर कि समाजवादी पार्टी का इनका कहना है यहाँ पे चूँकि यहाँ पर ज़्यादातर लोग समाजवादी पार्टी के समर्थक ही हैं और ये कह रहे हैं कि akhilesh yadav की सरकार बनेगी इसलिए बनेगी क्योंकि यहाँ पर सांड जो है प्रमुख मुद्दा है जो खेतों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो सांड, महंगाई, बेरोजगारी तमाम मुद्दे निकल करके सामने यहाँ से आ रहे हैं सामने। आप देख सकते हैं किस तरीके से एक नए मुद्दा बता रहे हैं, गैस सिलेंडर भी महंगा हो गया है, बिजली बिल भी महंगी हो गई है। तो ये तमाम चुनौतियां हैं भाजपा के लिए जो नहीं पूरा कर पाई है और जिस पर यहाँ के ग्रामीण जो हैं, ग्रामीण वासी जो गाँववासी हैं वो नाराज़ हैं और इस वजह से जो भाजपा का वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं कम होगा और मतलब वोट बैंक को नुकसान होगा और इससे कहीं ना कहीं akhilesh yadav को फ़ायदा मिलता नजर आ सकता है। देखते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। मैं प्रभात, कैमरा पर्सन सुमित के साथ।
खबरों में बने रहने के लिए FORUM4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।